चलिए आज के इस लेक्चर को शुरू करते हैं। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, जनजातियों में विवाह। अगर आप इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ते हैं तो आपका यहाँ से एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, आप बस ध्यान से सुनते जाइए। सबसे पहले देखिए दूध लौटावा विवाह। जैसे ही ये शब्द आपके सामने आएगा दूध लौटावा विवाह, यानी क्या क-, दूध का कर्ज, ऐसे जब भी आप सुनते हैं तो आपके दिमाग में आता है ये तो भाई बहन ही है आपस में, यानी इनके क्या है ब्लड रिलेशन। तो आप ऐसा समझ जाइए कि जैसे ममेरे फुफेरे भाई बहन का जब आपस में शादी होगा तब ये दूध लौटावा विवाह कहा जाएगा। तो ये चीज़ आपको याद हो जाएगी, ठीक है। उसके अलावा आप देखेंगे तो ये गोंड जनजाति में प्रचलित है ये विवाह, तो ये भी आप याद रखिएगा। गोंड भी दो शब्द का है, दूध भी दो शब्द का है, ऐसे करके आप इसको याद रख लीजिए। उसके अलावा क्रय विवाह, क्रय विवाह को आप कैसे याद रखेंगे? इसको आपको ऐसे याद रखना है कि जैसे इसमें बेसिकली होता क्या है कि जैसे जो नॉर्मल मैरिज होता है, नॉर्मल विवाह होता है, उसमें जो लड़की वाले होते हैं वो दहेज देते हैं, लेकिन इसमें जनजातियों में ये उल्टा है, अलग है। जो वर पक्ष है वो वधू मूल्य चुकाता है, शादी करने के लिए क्या करता है, वधू मूल्य उसको चुकाना पड़ता है। इसको ही जनजातियों में क्या कहते हैं, परिंगधन, ठीक है। तो ये शब्द का मतलब भी आप याद रखिएगा, परिंगधन चुकाना पड़ता है। तो ये जो परिंगधन देने के बाद विवाह होता है तो उसको क्रय विवाह कहते हैं। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं कि क्रय करने के लिए आप क्या करते हैं, आपको मूल्य चुकाना पड़ता है, उसके बाद ही तो आपको कोई चीज़ मिलेगी ना। तो यहाँ पे आप ऐसे समझ लीजिएगा जैसे ही वो परिंगधन चुकाएंगे फिर उनका विवाह जो है वो हो जाएगा। ये समस्त जनजातियों में होता है, यानी कि लगभग सभी जनजातियों में ये विवाह प्रचलित है। तो ये दोनों ही विवाह आप करेक्ट कर लेंगे। उसके अलावा यहाँ पर सेवा विवाह देखिए, सेवा विवाह को आप कैसे याद रखेंगे, आप साथ साथ में करते चलिए क्योंकि आगे क्या है चीज़ें कंफ्यूज करते हैं। जैसे अभी आप यहाँ पे क्रय देख रहे हैं, आगे विनिमय आएगा, तो आपको बस ये याद रखना है कि क्रय मतलब क्या, आपको मूल्य चुकाना पड़ेगा, उसके बाद ही विवाह होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर सेवा विवाह, सेवा विवाह को आपको कैसे याद रखना है कि अब कोई मान लीजिए परिंगधन चुकाने में, वधु मूल्य चुकाने में असमर्थ है। अब भाई हर किसी के पास तो नहीं होता ना, तो फिर अगर मान लीजिए ये परिंगधन नहीं दे सकता तो फिर इसको क्या करना पड़ेगा, कुछ तो काम करना पड़ेगा, यानी इसको अपनी सेवा देनी पड़ेगी। जो इसके होने वाले ससुर जी हैं, यानी जो लड़की के पिताजी हैं, उनका उनके काम में हेल्प करना पड़ेगा। और जब वो राज़ी हो जाएंगी, जब उनको लगेगा कि हाँ ये वो सेटिस्फाई हो जाएंगे कि नहीं ये हमारा दामाद बनने लायक है, तो फिर वो राज़ी होकर के शादी करवा देंगे। तो ये चीज़ आप अच्छे से याद रखिएगा। जैसे सेवा विवाह आएगा ना तो आप समझ जाइएगा परंग, परिंगधन देने में असमर्थ है, इस वजह से इसको सेवा करना पड़ रहा है। और इसके अलावा ये जो सेवा विवाह है इसको कई जनजातियों में कुछ अलग नाम से पुकारा जाता है। अगर आप इसको बैगा जनजाति में देखेंगे तो ये क्या है, इसको लमसेना कहा जाता है। लमसेना अगर आप देखेंगे तो सेना से आप सेवा याद कर लीजिएगा, जैसे ही आएगा सेना शब्द तो आपको याद आ जाएगा सेना मतलब सेवा।
उसके अलावा जैसे इसको बोला जाता है लमसेना जाना, जैसे कोई गया है ना सेवा विवाह करने तो उसको बोलेंगे लमसेना जाना। उसके अलावा जनजातियों में अगर गोंड जनजाति में देखेंगे तो लमनाई, तो जैसे ही लमसेना लमनाई एक ही जैसा है तो ये दूल्हे को कहा जाता है कि जैसे कोई पर्सन है और वो जा रहा है तो उसको लमनाई कहते हैं। और ये जो पूरा प्रोसेस है लमसेना जाना, ठीक है, यानी कि सेवा विवाह के लिए जाना, तो उसको चरघिया कहते हैं। तो चर में सोचिएगा चरने जा रहे हैं, किसी और के घर में घूमने जा रहे हैं, घूमने नहीं जा रहे हैं, काम करने जा रहे हैं, तो ऐसा करके आप इसको याद रख सकते हैं। अब उसके बाद ये दोनों कंफ्यूज करते हैं कि घरजन किस में होगा, घरजिया किस में होंगे, क्योंकि नाम से तो क्लियर है कि घरजन मतलब कि घर जा रहे हैं, ठीक है, दूसरे के घर जा रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं, काम करने जा रहे हैं। तो ये घरजन और घरजिया तो आपको याद आ जाएगा कि ये सेवा विवाह की हम बात कर रहे हैं, लेकिन अब ये कौन सी जनजाति वाले हैं ये भी तो कन्फ्यूजन क्रिएट करता है। तो आप इसको ऐसे याद रखिएगा कि जैसे कंवर जनजाति जो है इसमें कोई भी मात्रा नहीं है, तो घरजन में भी देखिए कोई भी मात्रा नहीं लगी हुई है। लेकिन ये जो बिंझवार है, बिंझवार में अगर आप देखेंगे तो इसमें ई की मात्रा लगी है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये घरजिया में भी ई की मात्रा कंपलसरी है। तो ऐसे करके आपको याद आ जाएगा कि घरजिया। तो इस तरीके से आप चारों को याद रखिएगा। जैसे ही आपको कोई भी चीज़ याद करनी होती है ना, आप उसको बार बार बोलिए, आप देखिएगा डैम श्योर हूँ मैं कि आप अच्छे से इसको याद कर लेंगे। अब इसके बाद नेक्स्ट हम यहाँ पे विनिमय विवाह को देखते हैं। विनिमय विवाह का मतलब क्या होता है, बोलते हैं ना एक्सचेंज, विनिमय मतलब समझ रहे हैं ना कि एक्सचेंज। तो इसका मतलब आप ऐसे याद रखिएगा कि जैसे एक परिवार में एक लड़का है, दूस-, एक लड़की है, यानी कि भाई बहन है, और दूसरे परिवार में भी एक भाई है एक बहन है, तो इस लड़के का इस लड़की से विवाह कर देंगे, इस लड़के का इस लड़की से, इन दोनों का आपस में विवाह कर देंगे। यानी जैसे एक सीरियल आता था ना प्रतिज्ञा, कि एक भाई बहन का दूसरे भाई बहन से क्या कर देंगे, विवाह कर देंगे, तो वैसे ऐसा हो जाता है। तो ऐसे केस में क्या होगा, परिंगधन नहीं चुकाना पड़ेगा, क्योंकि इस घर से एक लड़की जा रही है, एक लड़की आ रही है, तो इस तरीके से इसमें क्या होता है, बैलेंस हो जा रहा है। तो इसको आप याद रखिएगा, विनिमय, ठीक है, विनिमय मतलब आदान प्रदान, तो वैसे आपको फिर ये याद आ जाएगा। अब उसके बाद देखिए ये थोड़ा सा आपको अच्छे से याद रखना है। यहाँ से आपको एमसीक्यू किस तरीके का पूछा जाएगा कि इनमें से गुरावट विवाह क्या होता है, गोलत विवाह क्या होता है, या फिर गुरावट जो है वो किस जनजाति में बोला जाता है। इस तरीके से यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इसको आप कैसे याद रखेंगे, आप इसको ध्यान से देखिए, इसके लिए भी ट्रिक है। तो जैसे गुरावट से आप सोचिएगा, ठीक है, गुरावट, ठीक है, तो गुरावट से सोचिएगा गुड़, ठीक है, किसी के पास अच्छे गुण रहेंगे, क्योंकि ये बिज़नेस करना भी टैलेंट होता है, ठीक है, ऐसे ही कोई भी बिज़नेस नहीं कर सकता। तो गुरावट जैसे ही आएगा ना तो सोच लेना कि कुछ गुण है, तभी तो ये विनिमय विवाह करा पा रहे हैं।
उसके अलावा यहाँ पे गोलत विवाह, तो जैसे ही आप गोलत शब्द देखेंगे ना तो सोचना चाहिए गोलत, गोलत मतलब कि गोल, लाइफ का, हर किसी के लाइफ का एक गोल होता है। तो इनके लाइफ का गोल था कि भाई दोनों बच्चों की शादी हो जाए और इनका गोल जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं बिरहोर जनजाति में और मैदानी इलाकों में। उसके अलावा यहाँ पे अपहरण विवाह, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इसमें आप अगर आप देखेंगे कि अगर विवाह नहीं हो पाता रहता है तो जैसे जो लड़का है वो लड़की का अपहरण कर लेता है और उसको लेकर के चला जाता है और वो शादी करवा देता है। बाद में जो वर पक्ष हैं उनको सभी को दावत देना पड़ता है कि ये शादी हो चुकी है। तो ये अपहरण विवाह आप कैसे याद रखेंगे? इसको नाम से तो क्लियर है, इसको जनजातियों में पाय सोतुर कहा जाता है। पाय सोतुर को आप ऐसे याद रखना कि जैसे अगर मान लीजिए कोई विलन है और वो ठीक है ज़बरदस्ती का दामाद बनना चाहता है और कोई उनको दामाद बनाना नहीं चाहता, तो वो बोलते हैं ना पाए लागू ससुर जी, ज़बरदस्ती का परेशान करने के लिए। तो वैसे ही आपको पाए सोतुर आएगा तो वही पाए लागू ससुर जी आपके दिमाग में आना चाहिए, ज़बरदस्ती का दामाद बन चुके हैं, इनको कोई बनाना नहीं चाहता। तो इस प्रकार से देखिएगा आपको सब याद आ जाएगा। ठीक है, तो I hope so आपको ये जो पांच जनजातियों में विवाह के बारे में मैंने आपको पढ़ाया है आपको बहुत अच्छी तरीके से याद आ जाता है, आज आ जाएगा। अब मैं आपको यहाँ का क्वेश्चन ऑफ द डे देती हूँ जिसमें देखिए पता चलेगा कि आपको ये पांचों विवाह याद हुए हैं कि नहीं हुए हैं। इसमें आपको बताना है कि गुरावत विवाह जो है वो कौन सा विवाह है। ठीक है, गुरावत विवाह जो है वो कौन सा है। उसके बाद यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है, ठीक है, कि पाए सोतुर जो है वो कौन सा विवाह है। ठीक है, अगर याद हो गया तो फटाफट से comment करके बताइए। नेक्स्ट क्लास में हम और कुछ जो अन्य विवाह है उनके बारे में कवर करेंगे।